Vaidya's Kitchen Show में आप सभी का स्वागत है। आप सबों को लोहड़ी की ढेर सारी बधाई। आज हम संक्रांति स्पेशल खिचड़ी बनाएँगे। संक्रांत में सभी के घर में खिचड़ी बनती है। सभी के यहाँ अलग-अलग तरीके से खिचड़ी बनाई जाती है। आज हम आपके साथ अपनी माँ की रेसिपी शेयर करेंगे। मेरी माँ इसी तरह खिचड़ी बनाया करती थी। खिचड़ी बनाने के लिए हम दाल और चावल लेंगे। दाल हम अरहर और मूंग का लिए हैं। आप कोई सा भी दाल ले सकते हैं। एक कटोरी दाल लेंगे और एक कटोरी चावल लेंगे। दाल और चावल बराबर लेंगे। आप चाहे तो दाल कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चावल आप कोशिश करें जिससे आप खीर बनाते हैं उसी चावल से खिचड़ी बनाएं तो खिचड़ी का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। दाल चावल को धोकर रख लेंगे। खिचड़ी बनाने के लिए हम पहले दाल बनाएंगे। तो दाल हम कुकर में डाल लेंगे। तीन गिलास के लगभग पानी डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक हल्दी डालकर तीन सीटी आने तक इसे पकने देंगे। अब हम एक कढ़ाई में दो चम्मच घी गरम करेंगे। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। दो तेज़पत्ता डालेंगे। जीरा तड़क चुका है। अब धुले हुए चावल डालेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक हम भुनेंगे। चावल को हमें ज़्यादा नहीं भुनना है, बस हल्का दो से तीन मिनट तक इसे हम भुनेंगे। भुने हुए चावल से खिचड़ी का स्वाद दोगुना हो जाता है। चावल को आप घी से ही भुनें। एक बार इस तरीके से खिचड़ी आप ज़रूर ट्राई करें। यकीन मानिए खिचड़ी बहुत टेस्टी बनेगी। चावल भून चुका है। उसी कढ़ाई में हम सरसों का तेल गरम करेंगे। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। अब हम कटी हुई सब्जियां फ्राई करेंगे। तो सब्जी में हम आलू, बैंगन, गोभी और मटर लिए हैं। आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से हम भूनेंगे। स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे। डेढ़ चम्मच के लगभग हम हल्दी डालेंगे। इसमें हल्दी थोड़ा ज़्यादा रहेगी क्योंकि खिचड़ी में हम ऊपर से हल्दी नहीं डालेंगे। जो दाल और सब्जी में है उसी हल्दी से हमारी खिचड़ी बनकर तैयार होगी।
सब्जी को हम अच्छे से भूनेंगे जब तक हमारी गोभी और आलू अच्छे से पक न जाएं। संक्रांत में सभी के यहाँ खिचड़ी बनेगी तो सोचे क्यों ना अपने घर की रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए, ताकि आप भी इस संक्रांत मेरे तरीके से खिचड़ी बनाकर संक्रांत का पर्व मनाएं। उम्मीद है मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। गोभी आलू अच्छे से पक गए हैं। अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट डालेंगे। कटे हुए दो टमाटर डालेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर दें। एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। दो तीन चम्मच के लगभग पानी डालेंगे जिससे मसाले जले ना। अब सब्जी को हम अच्छे से मसाले के साथ भूनेंगे। एक चम्मच किचन किंग पाउडर डालेंगे। अब मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे और सब्जी हमारी भुनकर तैयार है। दाल भी बनकर तैयार है तो ढक्कन हटा लेंगे और दाल अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। मेरे यहाँ सभी को पतली खिचड़ी पसंद है। यहाँ पर हम तीन गुना पानी डालेंगे। पानी में उबाल आने देंगे। उबाल आ चुका है। भुने हुए चावल डाल देंगे। चावल को हम अच्छे से चलाएंगे ताकि तले से यह चिपके नहीं। भुने हुए सब्जी डाल देंगे। खिचड़ी को हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो तले में यह चिपक सकता है। और देखिए, टेस्टी खिचड़ी बनकर तैयार है। तो अब हम खिचड़ी में तड़का लगाएंगे। तो तड़का पैन में हम दो चम्मच घी डालेंगे। एक सूखी लाल मिर्च को तोड़कर डालेंगे। एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से तड़क चुका है। अब दो पिंच हम हींग डालेंगे और खिचड़ी में हम तड़का लगा देंगे। कटी हुई हरी धनिया पत्ती डालेंगे।
खिचड़ी बनकर तैयार है। चोखा के बिना खिचड़ी अधूरा है तो चलिए चोखा भी बनाएँगे। तो आलू उबाल के मैश करके रख लेंगे। दो सूखी लाल मिर्च को हम पका लेंगे। चार पाँच कली लहसुन को कट कर लेंगे। एक चम्मच हम सरसों का तेल डालेंगे। स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे। अब इसे हाथों से हम अच्छे से मैश कर लेंगे, मिर्ची को तोड़ लेंगे और मैश किए हुए आलू डालकर अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। चोखा कई तरह से बनती है, लेकिन खिचड़ी के साथ ये चोखा काफ़ी टेस्टी लगती है। अब कटे हुए हम लहसुन की पत्ती थोड़े से डाल देंगे और धनिया पत्ती डाल देंगे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एक बार फिर आपको याद दिला दें, अगर खिचड़ी की रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल से बने रहें। चोखा बनकर तैयार है तो चलिए अब हम प्लेट लगाते हैं। खिचड़ी खाने में स्वादिष्ट तभी लगती है जब उसके साथ चोखा, चटनी, दही, पापड़, अचार हो। तो चलिए संक्रांत स्पेशल हम थाली तैयार कर लिए हैं। खिचड़ी की थाली में हम खिचड़ी, चोखा, धनिया पत्ती की चटनी, बैगन का भाजा, पापड़, दही और अचार रखे हैं। खिचड़ी में घी डालेंगे और टेस्टी संक्रांत स्पेशल थाली बनकर तैयार है। इस संक्रांति आप भी मेरे तरीके से खिचड़ी की थाली तैयार करें। खिचड़ी स्वादिष्ट लगे, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। हैप्पी संक्रांति।